कोई पुलिस वाला हिम्मत ही नहीं करेगा। जो पुलिस वाला कहेगा सर आपको अरेस्ट करने आए हैं, कहाँ पे है, क्या नाम है, ये तंबा, चल तेरा तबादला। आप नेता उनको धमकियां दे रहे हैं, खुले मन से धमकियां दे रहे हैं, तो तुम आज उसकी गिरफ्तारी को और मजबूत एक्ट लगा के करो। आज पुलिस सांसद था मुख्तार अंसारी भी दस साल के लिए गया और पांच लाख का जुर्माना हुआ। ये आप breaking news में चलाना। पर आज हमें यह डर है कि मुख्तार अंसारी और अफजल अंसारी की क्या सुरक्षा बढ़ाई जाएगी। थोड़े दिन में आपने देखा था राकेश टिकैत ने वहां पे फसलें उगा दी थी गाजीपुर पे, आपको पता होगा शायद अगर आप वहां पे थे तो थोड़े दिन में यहाँ पे गोल गोल हम मिट्टी खुदवा देंगे और यही अखाड़ा बना देंगे। अराजकता क्या हम बैठे हैं, हम कौन सा कह रहे हैं हम तुम्हारे यहाँ पे कपड़े फाड़ते फिर रहे हैं, हम यहाँ बैठे हैं, धूप छाँव हवा में बैठे हैं, हमें क्या मतलब है। पहलवान यहाँ पर अपनी प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। थोड़े दिन में आपने देखा था राकेश टिकैत ने वहाँ पे फसलें उगा दी थी गाजीपुर पे, आपको पता होगा शायद अगर आप वहाँ पे थे तो थोड़े दिन में यहाँ पे गोल गोल हम मिट्टी खुदवा देंगे और यही अखाड़ा बना देंगे, यहाँ प्रैक्टिस करेंगे, बाथरूम यहाँ पे बने हुए हैं, नहाने धोने की कोई दिक्कत है नहीं है। तो ये बहुत लंबा चलेगा, आप समझो। मैं बिजली पानी ये खंबे ये खंबे लगे हुए हैं, बिल हम भरेंगे, हम हम भरेंगे। वो तानाशाही है, वो डर दिखाता है कि तुम कभी किसानों की बिजली काटते थे, किसानों की लाइट बंद करते थे। आप समझो इस बात को। आज किसान आंदोलन के वक्त भी पानी बंद कर दिया गया था। अरे ये तो भौतिक जरूरतें होती हैं, ये तो देश के अपराधी को जेल में भी मिलती हैं। तुम तो Modi सरकार जेल से बुरा हाल बना दोगे। एक आदमी को जेल में भी पानी, खाना पीना, ये बेसिक नीड है आदमी की। आप समझो, मानव अधिकार के आलोचना है अगर आप इन चीजों को हटाते हो तो। पर आज ये लाइटें काट दी जा रही हैं, ये दबाव बनाया जा रहा है, ये मेंटली तौर पे प्रेशर डाला जा रहा है। ये एक किसानों को जैसे दबाने के लिए आपको पता होगा गुंडे भेज दिए गए थे, तो आज ऐसी पहलवानों को दबा तो सकते नहीं, गुंडागिरी से पटकियां मार मार के सर फाड़ देंगे एक बंदे का। तो आज ये पहलवानों को डराने के लिए लाइटें बंद करना, ये छोटी मोटी हरकतें करना, तो अरे आज धमकियां देने वाले अगर लोग हैं तो आज सरकार को चाहिए कि जेड प्लस सिक्योरिटी, तो मैंने पिछली बार भी कहा था, आप कंगना को दे सकते हो, जो अर्धनंगी औरत सड़कों पे निकल जाती है आधे आधे कपड़े पहन करके देश में संस्कृति को मिट्टी में मिला रही है, उसको आप जेड प्लस सिक्योरिटी दे रहे हो, जिसके साथ हमारे देश की जो पुलिस चल रही है वो भी आंखें घुमा के चल रही है कि भैया इसको कैसे देखें, आप समझो।
धमकियां तो मिल रही है बृजभूषण की तरफ से।
पर जो हमारे देश में तिरंगे को ओढ़ के चल रहे हैं उनको आप नहीं दोगे सिक्योरिटी। आज सही मायने में अगर ये धमकियां मिल रही हैं तो हम सभी लोग Modi सरकार से ये आग्रह करते हैं कि आपके गुंडे बदमाश आज पहलवानों को धमकियां दे रहे हैं, हमारी बहन बेटियों को धमकियां दे रहे हैं, इनको जेड प्लस सिक्योरिटी कब दी जाएगी? आप समझो इस बात को। या हमारे देश के पहलवान को जेड प्लस सिक्योरिटी नहीं मिलनी चाहिए क्या? उनके ऊपर भी अत्याचार होगा? जैसे किसानों की शहादत हुई, आप क्या चाहते हो कि हमारे पहलवानों को आप षड्यंत्र का हिस्सा बना के, मोहरा बना करके कुछ हानि पहुंचा सकते हो? तो आज Modi सरकार को चाहिए कि जब तुम्हारे खुले नेता उनको धमकियां दे रहे हैं, खुले मन से धमकियां दे रहे हैं, तो तुम आज उसकी गिरफ्तारी को और मजबूत एक्ट लगा के करो। आज पुलिस वालों को चाहिए कि धमकी के भी एक्ट लगाओ, धाराएं लगाओ, ऐसी ऐसी धाराएं लगा दो कि आजीवन बंदा वहीं बैठा रह जाए, बाहर निकलने की सोच ही ना सके। जेल से इलेक्शन लड़ने की भी उसके अगर सपना है तो उसको लगे इतनी धाराएं निकली हैं कि बाहर निकलना मेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है। तो आज हमारे देश के अंदर ये Modi सरकार को चाहिए कि आप हमारे पहलवानों की सिक्योरिटी बढ़ाओ, हमारे देश के अंदर जितने भी यहाँ पे समर्थन करने वाले लोग हैं उनकी फुल चेकिंग करो, किसी के पास किसी भी तरह का कोई औजार ना हो, और उनका जो बैरिकेटिंग से अंदर जाने का रास्ता है वहाँ पे भी उनके ऊपर रोक लगनी चाहिए। किसी भी तरह का धार्मिक चीज़ें भी, अगर आज मैं सिख हूँ, अगर मेरे पास भी कृपान है तो भी अगर मैं जाऊँगा या तो मैं ना जाऊँ, या मैं अपने जो सामान जो चीज़ें हैं उनको इज्जत से गुरुद्वारे में अर्पित करके जाऊं। तो इस चीज़ को समझने की जरूरत है कि हमारे पहलवानों को सुरक्षा दी जानी चाहिए। आज खुली धमकियां आ रही हैं, पर Modi सरकार ऐसा कुछ नहीं करेगी। Modi सरकार डरपोक है, Modi सरकार डरती है। Modi जी, Modi सरकार हुकूमत, मेरी बात समझो, Modi सरकार संविधान से डरती है।
किससे डर रही है? डर किससे रही है?
आज संविधान की तो बेइज्जती कर रही है। Modi सरकार अवाम से डरती है, Modi सरकार किसान से डरती है, Modi सरकार जवान से डरती है, Modi सरकार पहलवान से डरती है और Modi सरकार विपक्ष से डरती है। आज Modi सरकार
योगी योगी सरकार लेकिन डरती नहीं है, गोलियों से गोलियां चला।
तो डरती है, वही तो मैंने आपको बोला, संविधान की अवहेलना हो रही है। आज उनको अपने संविधान पे विश्वास नहीं है, आज बाबा साहब पे विश्वास नहीं है। तो आज हमारे देश के अंदर जब तक संविधान की होली जलाई जाएगी, जब तक आप न्याय की उम्मीद नहीं कर सकते। आप समझना इस बात को। आज आप योगी जी का तो छोड़ दो, अभी मुख्तार अंसारी का भी किस्सा गोल कर दिया उन्होंने, अफजल अंसारी को भी पैक कर दिया उन्होंने, आज चार साल के लिए उसकी भी उसको जेल डाल दिया। अभी की latest news है आज की, अफजल अंसारी भी गया, सदस्यता भी रद्द होगी, सांसद था, मुख्तार अंसारी भी दस साल के लिए गया और पाँच लाख का जुर्माना हुआ। ये आप breaking news में चलाना। पर आज हमें यह डर है कि मुख्तार अंसारी और अफजल अंसारी की क्या सुरक्षा बढ़ाई जाएगी या धर्म देख करके इनके साथ भी प्लान कोई हत्या का सिलसिला हो सकता है। यही तो मुद्दा था कि एफआईआर का मतलब ये था कि भैया जांच होगी, एफआईआर होगी, बंदे को पकड़ा जाएगा, मुद्दा तो यही है। आप अगर एक मान लीजिए कि आप एफआईआर कर देते हो, उसके बाद अरेस्ट नहीं करते हो, तो हमारा मुद्दा तो दब गया। आज आप किसानों के मुद्दे को देख लो, डेढ़ साल तक लगातार किसान बैठे रहे, उन्हें एक लॉलीपॉप दे दिया बाद में, जिसको बहुत सारे किसान नेताओं ने भी समर्थन दिया, हम लोग बेवकूफ़ बन गए उसके अंदर, डेढ़ साल तक किसानों के समर्थन में खड़े रहे और वो आज लॉलीपॉप ये देखने को मिल रहा है कि एमएसपी की गारंटी अब तक नहीं मिली। और पंजाब में आए दिन हमारे पहलवान बैठे होते हैं, आप समझो पहलवान कह रहा हूँ, किसान बैठे होते हैं धरती के ऊपर, आए दिन वहाँ पे आंदोलन चल रहे हैं, पर आज वो हाईलाइट नहीं हो रहे, उनको दबा दिया गया। देखिए एक बात याद रखना, कोई भी मुद्दा हिंदुस्तान के अंदर हो वो एक ही बार खड़ा होता है और एक ही बार उसके अंदर अगर सुनवाई हो गई तो हो गई। अगर आज हमारी यहाँ से बहन बेटियां उठ गई, आज हमारे यहाँ से जो किसानों के साथ पहलवान बैठे ये उठ गए, तो दोबारा ये आंदोलन खड़ा नहीं हो पाएगा और दोबारा इसको समर्थन नहीं मिलेगा, क्योंकि लोग बोलेंगे ये तो घड़ी घड़ी नाटक करते हैं। पर आज ये सच्चाई है कि अगर हमारे ऊपर ये तोहमत नहीं चाहिए कि हम नाटक करते हैं, हम सही मायने में मुद्दे के खड़े हैं, तो आज उसकी जांच हो, उसका इस्तीफा हो, उसकी गिरफ्तारी हो और उसके बाद हम चले जाएंगे। आप उसको अरेस्ट तो करो, उसके आप उसके इस्तीफे तो करवाओ। आप एक बंदे को पावर में बिठा करके, आप समझो इस बात को, आप एक बंदे की बंदूक लटका दी आपने ए के फोर्टी सेवन और उसके बाद बोल रहे हो अरे तुझे कुछ नहीं कहेगा, जा जा भिड़ तो सही, तो भिड़ तो सही, कुछ नहीं कहेगा। अरे ए के फोर्टी सेवन है भैया, दो मिनट में चला दी तो पचास निपटा देगा। तो आप समझो जब तक एक बंदा पावर में बैठा है कोई पुलिस वाला हिम्मत ही नहीं करेगा। जो पुलिस वाला कहेगा सर आपको अरेस्ट करने आए हैं, कहाँ पे है, क्या नाम है, ये तंबा, चल तेरा तबादला, आप क्या कर लोगे, सुनवाई नहीं होगी। आप समझो ना इस बात को।
कमेटी में विश्वास के लिए बोल रहे हैं।
कमेटी पे काहे का विश्वास करना, किसानों वाली कमेटी आए दिन बदल गई थी। आप समझो इस बात को, कमेटी क्या होती है, कमेटी एक हमारे, मैं अपना पर्सनल मानता हूँ और राजनीतिक अगर मैं आदमी हूँ तो मैं कहूँगा नहीं कमेटी होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए। पर अगर आप मेरे को एक भारतीय की तरह सुनो, आप हटा दो कि मैं Congress से हूँ, आप हटा दो कि मैं राजनीतिक हूँ, पर अगर आप मेरे को नॉर्मल सुनो तो ये कमेटियाँ बहुत बड़ी लॉलीपॉप होती हैं। आप समझो इस बात को, ये एक ऐसी लॉलीपॉप होती है कि एक आदमी को, आदमी को आश्वासन तो होता है। आप समझना, आपने कभी वेंटिलेटर के ऊपर कोमा में गए पेशेंट देखे हैं?
कोमा गए, कोमा में गए पेशेंट क्या होते हैं? वो जिंदा तो हैं पर जिंदा नहीं भी हैं, वो कब खड़े होंगे हमें पता नहीं। तो आज हिंदुस्तान की कमेटियां भी वेंटिलेटर पे लेटी हुई, वही आप समझो वेंटिलेटर पे लेटी हुई हिंदुस्तान की कमेटियां बिल्कुल उस कोमा में गए पेशेंट की तरह हैं। वो कब जांच करेंगी, कब खड़ी होंगी, कब बदलाव होगा, कब गिरफ्तारी होगी, हम कुछ नहीं कह सकते। ठंडे बक्से में डाल दी जाती है। एट द एंड ये मुद्दा है। अरे गुनहगार यही बोलता है, एक पागल भी यही बोलता है। अभी मैं आपको बोलूंगा आप पागल हो, ये सवाल है, मैं पागल नहीं हूँ। तो आप समझो इस बात को, एक पागल भी, मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूँ, अरे गद्दी पे बैठे इस्तीफा, आप, आप समझो अपराध की जांच ही नहीं हो पाएगी।
बोले आपराधिक तौर पर इस्तीफा नहीं दूंगा जब तक अपराधी आरोप लगे हैं।
आप समझो इस बात को, आप इस बात को, आप इस बात को समझो, जब तक एक आदमी गद्दी पे बैठा है उसकी जांच कभी नहीं हो सकती। आज दबाव बना देगा पुलिस के ऊपर, आप समझो डीसीपी के तबादले करवा देगा, जो उसकी जांच करने आएगा उसी का तबादला हो जाएगा, जांच कैसे होगी? आप समझो इस बात को।
बोले कार्यकाल तो पूरा होने वाला ही है।
तो आज, आज नहीं, नहीं ऐसा नहीं होता। कार्यकाल पूरा होने तक किससे खत्म कर दिए जाएंगे, सबूत मिटा दिए जाएंगे।
अच्छा।
आज सबसे बड़ी बात देखो, आज, आज सही मायने में पोस्को एक्ट के अनुसार ये कब लगता है मैं आपको बता दूं, ये एक्ट लगता है, मैं भारत के लोगों को भी बता दूं, ये पोस्को एक्ट जब लगता है जब 18 साल से छोटी बच्ची के साथ कोई दुराचार होता है, उसके गुप्त अंगों के साथ छेड़छाड़ होती है, तब ये मुद्दा लगता है। और इसमें एक बलात्कार से भी बड़ी सजा 10 साल की और आजीवन कारावास की सजा होती है। तो आज सही मायने में उसी घंटे उसी क्षण बंदे को उठा लिया जाता है। पर आज हमारी दिल्ली पुलिस कहीं ना कहीं हमें लाचार नजर आ रही है। तो ये प्रेशर ही तो है, और इस प्रेशर को हटाने के लिए एफआईआर तो भैया आप पे करा दें, आप उसी समय उठ जाओगे, आप समझो। पर आज वो लोग नहीं उठ पा रहे। क्यों नहीं उठ पा रहे? क्योंकि वो ताकतवर लोग हैं। पुलिस हो जाए, महकमे हो जाए, कोर्ट हो जाए, कचहरियाँ हो जाए, उन पे दबाव बनाने उन्हें बहुत अच्छे से आते हैं। पर आज हमारे देश के लोगों को चाहिए कि वो सड़कों पे उतरे, बृजमोहन का, बृजभूषण का जो उसके खिलाफ मोर्चे खोलें, गली गली में यूपी में उसके दरवाजों के बाहर प्रदर्शन होने चाहिए। ये किसानों का प्रदर्शन जो गली गली नजर आया था, ऐसी ये पहलवानों का प्रदर्शन गली गली नजर आना चाहिए। जब तक आप गली गली प्रदर्शन को नहीं पहुंचाओगे तब तक आवाज मजबूत नहीं होगी। ये आज एफआईआर supreme court के माध्यम से हुई है। आप समझो सरकार तो उस चीज के लिए भी राजी नहीं थी, तो आज ये supreme court कहीं जरा मासा बचा कुचा है हमारे देश में जहां से हम उम्मीद कर सकते हैं, वरना बाकी छोटे मोटे कोर्टों के फैसले तो हमें कहीं समझ में भी नहीं आते।
उन्होंने बोला कि विनेश फोगाट की वजह से मैं सांसद नहीं बना हूँ, जनता के प्यार की वजह से छह छह बार सांसद बना हूँ।
देखिए, जनता के प्यार से बने हैं या बंदूक की नोक पे बने हैं या वो षड्यंत्र का हिस्सा बन के बने हैं या लोग उनको सही में प्यार करते हैं, ये तो जमीनी सर्वे का मुद्दा है। जब आप उनकी लोकसभा संसदीय क्षेत्र में जाओगे, आप वहां की जनता से पूछोगे तो वो आपको बताएंगे कि उनके मन में क्या था, उन्होंने वोट क्यों दिया। वो एक अलग बात है, क्योंकि आज भाजपा के तो कई लोगों को, आज भाजपा के तो कई लोगों को चेहरे भी नहीं पता। आज लोगों ने तो Modi के नाम पे मोहर मार दी, आप समझो इस बात को, उसी में चोर उचक्के सबकी पहिया नैया पार लग गई। ऐसी दिल्ली के अंदर Kejriwal जो है, आप समझो इस बात को, ऐसी दिल्ली में जो Kejriwal है, Kejriwal के चेहरे के ऊपर मोहर लगती चली गई, लगती चली गई, लगती चली गई, कोई उठाई गिरोह को भी उन्होंने बना दिया। तो आप ये नहीं कह सकते कि एक अगर सांसद अपने सांसद बने तो वो अपने दम पे बने। ये जमीनी सर्वे का मुद्दा है, इस बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। ये बात है कि आज कार्रवाई के लिए तो बैठे हैं, आपने कल बजरंग पुनिया का बयान नहीं सुना, आपने शायद साक्षी मलिक का बयान नहीं सुना। उन्होंने खुले में बोला है कि जब तक उसकी गिरफ्तारी नहीं होगी, उसका इस्तीफा नहीं होगा। उन्होंने साक्षी मलिक ने बोला हम चाहते हैं कि वो अपने संसदीय पद से भी इस्तीफा दें, पर अगर वो नहीं भी होता तो कम से कम जो खेल के वो अध्यक्ष बन के बैठे हुए हैं कुश्ती के, उस अध्यक्ष से उनका इस्तीफा होना चाहिए, तभी जांच हो पाएगी। नहीं तो बड़े बड़े अफसर डरेंगे। आप समझो, आज जिससे पूछताछ करने के लिए सीबीआई में बुलाया जाएगा उसको फोन आ जाएगा मेरे खिलाफ कुछ बोला तबादला करा दूंगा, निकाला करा दूंगा। अरे बड़े बड़े नेता है भैया, सांसद है पांच पांच बार के, आप समझो, आप समझो पांच पांच छह छह बार के सांसद हैं, बड़े दबंग आदमी हैं, यूपी में नाम है। आज लोग थरथर कांपते हैं। आज हमारे देश की राजनीति में ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं कि थरथर कांपने वाले लोग, जो थरथर कंपवाने वाले लोग हैं, वो नेता बन के बैठे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारा देश कमज़ोर लोगों के हाथ में है, गुंडों के हाथ में है। गुंडों से देश को बचाना है, पहलवानों को समर्थन देने आना है, Modi सरकार को भगाना है। 2024 के अंदर ऐसी सरकार बनाओ जो जनता के मुद्दे उठाती है, जनता को मजबूत बनाती है।
जब तक मेन स्ट्रीम मीडिया इनका साथ नहीं देगा कुछ भी नहीं होने वाला है। मेन स्ट्रीम मीडिया सब बेईमान है, बेईमान है, मुर्दाबाद, गोदी मीडिया
सर, बा, जी बार बार गोदी मीडिया मुर्दाबाद के नारे जंतर मंतर पर देखने को मिल
देखिए मेरी बात, आज मैं हमेशा मैं, मैं हमेशा बोलता हूं, आज, आज Modi सरकार वो अपाहिज है।
मुर्दाबाद। ये मीडिया ने बेड़ा गर्क किया हुआ है, मीडिया साथ नहीं देता, मीडिया बिल्कुल साथ नहीं देता। अभी हम बोल रहे हैं, हमें
आप,
एक एक करके कर जी
सुबह तक अंदर कर दिया जाएगा।
आप समझो, आज Modi सरकार वो अपाहिज सरकार है जिसकी दोनों टांगे नहीं है, और वो दोनों टांगे जो हैं वो मीडिया ने बैसाखियां बन के संभाल रखी हैं। अगर आज आप समझ लो कि वो बैसाखियां उससे छीन ली जाएं तो वो अपाहिज इंसान सड़क पे गिर जाएगा, बेचारा चल नहीं पाएगा। तो आज वो बैसाखियां हैं मीडिया, अगर वो नेशनल मीडिया की बैसाखियां Modi सरकार से अलग कर दी जाए, Modi सरकार जहां नजर आ रही है वहीं नजर आएगी, जमीन में धंसती चली जाएगी, उभर नहीं पाएगी, खड़ा होना तो बहुत दूर की बात है।
जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
कल श्वेता सिंह को भी यहाँ से मुर्दाबाद के नारे लगे।
हाँ, वो लगेंगे, गोदी मीडिया के मुर्दाबाद के नारे हर जगह लगेंगे। जब तक हमारे देश में गोदी मीडिया को समर्थन देने वाले लोग हैं, आज अंधभक्त जिनको बोला जाता है, अंधभक्तों के नाम के भी मुर्दाबाद के नारे लगने चाहिए और गोदी मीडिया के भी लगने चाहिए, क्योंकि देश का सर्वनाश करने वाला अगर कोई है तो एक तरफ अंधभक्त और एक तरफ ये नेशनल मीडिया के गोदी मीडिया के चैनल।
ये मेन स्ट्रीम मीडिया सबसे ज्यादा गड़बड़ कर रहा है, बिल्कुल उसमें जबान नहीं है, वो चमचागिरी और गुलामी कर रहा है।
दस साल की सजा हुई, कैसे थे अब तो चला जा रहा है कि अतीक के बाद अब मुख्तार का खात्मा।
देखिए, मुख्तार का खात्मे की बात नहीं है, उसकी सुरक्षा बढ़ाई जानी चाहिए। हमारे देश के अंदर अपराधियों को आप सुरक्षा दो। आज सही मायने में अपराधियों को सुरक्षा की भी जरूरत पड़ रही है, क्योंकि गलत तरीके से संविधान गलत हाथों में है, आप समझो। और हमारे देश के बाबा साहब कहते थे कि जब संविधान चलाने वाले लोग हैं, अगर ये गलत तरीके के लोग होंगे तो हमारे संविधान की बहुत ज़्यादा आलोचना होगी और अवहेलना होगी, और आज वही हमें देखने को मिल रहा है।
खबरों में बने रहने के लिए Forum4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।